नमस्कार, Motive for All में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे लूसेंट वस्तुनिष्ठ सामान्य ज्ञान में ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। पहला क्वेश्चन है, अंग्रेजी शासन का प्रभाव किस क्षेत्र में अधिक पड़ा? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, यानी कि आर्थिक क्षेत्र में। सूची वन को सूची दो से सम्मिलित कीजिए। सूची वन में है ब्रिटिश उपनिवेशवाद के चरण, सूची दो में है विशेषता। वाणिज्यिक चरण सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ तेरह, एकाधिपत्य व्यापार एवं प्रत्यक्ष विनियोग विनियोग का काल। वी औद्योगिक चरण 1830 से 1860, मुक्त व्यापार का काल। सी वित्तीय पूंजीवाद 1860 से उन्नीस सौ सैंतालीस, ब्रिटिश पूंजी निवेश का काल। भारत में अंग्रेजी अंग्रेजों की लूट किस महत्वपूर्ण घटना के बाद शुरू हो गई थी? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, प्लासी के युद्ध के पश्चात। ब्रिटिश काल में भारत में निम्नलिखित में से किस भू राजस्व व्यवस्था को नहीं अपनाया गया? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, दहशाला व्यवस्था को नहीं अपनाया गया। भारत में प्रथम रेल लाइन निम्नलिखित में से किसने बिछवाई थी? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, लॉर्ड डलहौजी ने। भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति के अपवहन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, दादाभाई नौरोजी ने। वर्ष अठारह सौ तिरपन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी ने जो पहली टेलीग्राफ लाइन शुरू की वह किसके बीच थी? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, कलकत्ता और आगरा के बीच। भारत में ब्रिटिश भू राजस्व प्रणाली का निम्नलिखित में से किसने अधिक लाभ प्राप्त किया? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, जमींदार। भारत में सबसे पहला सूती वस्त्र मिल किस शहर में स्थापित किया गया था? सही उत्तर होगा ऑप्शन बम्बई। अंग्रेजों द्वारा बनाई गई भू राजस्व व्यवस्था की निम्न प्रा-, निम्न प्रणालियों में से कौन सी कृषकों को हितों को अधिक सुरक्षा प्रदान करती थी? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, मद्रास प्रांत की रैतवारी भू व्यवस्था से। किसके द्वारा बंगाल और बिहार का अस्थायी बंदोबस्त इस्तिमरारी बंदोबस्त शुरू किया गया था? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, लॉर्ड कॉर्नवालिस।
ब्रिटिश सरकार ने भारत में अस्थायी बंदोबस्त कब लागू किया? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी सत्रह सौ तिरानवे में। रैयतवारी व्यवस्था कब लागू की गई थी? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी 1820 में। पहली बार औपचारिक रूप से महालवारी प्रथा कब लागू की गई थी? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी 1822 ईस्वी में। अस्थायी बंदोबस्त जिन क्षेत्रों में लागू किए गए उनमें शामिल है। एक में बंगाल, दो में बिहार, तीन में उड़ीसा, चार में मद्रास के उत्तरी जिले, पाँच में बनारस। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी एक, दो, तीन, चार, पाँच। बंगाल, बिहार, उड़ीसा, मद्रास के उत्तरी जिले, बनारस। अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए बिहार। अठारहवीं सदी में बंगाल में वस्त्र उद्योग के पतन के लिए उत्तरदायी कारण था। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी ब्रिटेन को निर्यात करने वाले माल पर उच्च तटकर। नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन थे? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी दीनबंधु मित्र। अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान लगाए गए थे? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी वायनाड जनपद में। अंग्रेजी शासन के दौरान भारत के आर्थिक दोहन के विचार का प्रतिपादन किसने किया था? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी ने। भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना किसके कार्यकाल में हुआ? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। सर थॉमस मुनरो किस भू राजस्व बंदोबस्त से संबंधित है? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी रैयतवारी बंदोबस्त। भारत में प्रथम रेल लाइन का निर्माण अठारह सौ तिरपन ईस्वी में किन नगरों के बीच हुआ? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी बम्बई और थाने। स्वतंत्रता पूर्व अवधि में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में आधुनिक शिक्षा के प्रसार का मुख्य उद्देश्य था। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए छोटे प्रशासनिक पदों पर नियुक्ति हेतु शिक्षित भारतीयों की आवश्यकता। अस्थायी बंदोबस्त के तहत जमींदार को पूरे लगान भू राजस्व का कितना प्रतिशत राज्य को देना तय किया गया था? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए नवासी प्रतिशत। रैयतवारी व्यवस्था जिन क्षेत्रों में लागू की गई उनमें शामिल थे। एक में है मद्रास प्रेसिडेंसी, दो में है बम्बई प्रेसिडेंसी, तीन में है पूर्वी बंगाल, चार में है असम और पाँच में है कुर्ग। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी एक, दो, तीन, चार, पाँच। मद्रास प्रेसिडेंसी, मुंबई मुंबई बम्बई प्रेसिडेंसी, पूर्वी बंगाल, असम, कुर्ग। उत्तरी भारत में भूमिकर व्यवस्था का प्रति प्रवर्तक किसे कहा जाता है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, मार्टिन वर्ड। समस्त अंग्रेजी भारत की सर्वाधिक भूमि पर इक्यावन प्रतिशत भूमि पर अपनाई गई भू राजस्व व्यवस्था थी। सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, रैतवारी व्यवस्था। भारत में उपनिवेशिक काल में हिटनी आयोग उन्नीस सौ उनतीस का उद्देश्य था। सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, श्रमिकों की मौजूदा परिस्थितियों पर प्रतिवेदन पर सिफारिशें प्रस्तुत करना। भारत में भारतीयों द्वारा अठारह सौ इक्यासी में स्थापित हुआ तथा उनके प्रबंध में चलाने वाला सीमित देयता का प्रथम बैंक था। सही उत्तर होगा option B, Awadh commercial bank. अंग्रेजों द्वारा रैयतवारी बंदोबस्त लागू किया गया था। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, मद्रास प्रेसिडेंसी एवं बम्बई प्रेसिडेंसी। भारत में उपनिवेशिक शासन के दौर संदर्भ में अठारह सौ तिरासी ईस्वी में पारित इल्बर्ट बिल का उद्देश्य था। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, जहां तक अदालतों की दांडिक अधिकारिता का संबंध था, भारतीय तथा यूरोपीय लोगों को बराबरी पर रोकना। सूची वन को सूची दो से सम्मिलित कीजिए और सूचियों को नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची वन और सूची दो। ए, बड़े सामंतों को आवंटित भूमि, जागीरदारी प्रणाली। बी, मालगुजारी के इजेदारों अथवा तहसीलदारों को आवंटित भूमि, जमींदारी प्रणाली। सी, उप किराएदारी पर देने, गिरवी रखने, हस्तांतरण करने, उपहार देने या विक्रय करने के अधिकार सहित प्रत्येक किसान को आवंटित भूमि, रैयतवारी प्रणाली। डी, ग्राम स्तर पर की गई भू राजस्व बंदोबस्त बंदोबस्ती, महालवारी प्रणाली। ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में उद्योगों का कोई स्वतंत्र विकास नहीं हुआ, इसका कारण था। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, भारी उद्योगों का अभाव। यद्यप यद्यपि भारत के व्यापार पर 1813 के चार्ट एक्ट द्वारा कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, परंतु फिर भी किसी वस्तु का व्यापार केवल कंपनी के लिए ही सुरक्षित रखा गया। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, चाय।
ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक अधिकार अंतिम रूप से किस एक्ट के तहत समाप्त किया गया? सही उत्तर होगा ऑप्शन वी 1833 का चार्टर एक्ट। अस्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे के अंतर्गत जमींदारों से अपेक्षा की गई थी कि वे खेतिहरों को पट्टा जारी करेंगे। अनेक जमींदारों ने पट्टा जारी नहीं किए, इसका कारण था। सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, जमींदारों के ऊपर कोई सरकारी नियंत्रण नहीं था। ब्रिटिश भू राजस्व व्यवस्था के संदर्भ में इन कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, अस्थायी बंदोबस्त के तहत सरकार ने जमींदारों से हमेशा हमेशा के लिए लग, लगान निश्चित किया, इसी कारण इसे अस्थायी बंदोबस्त कहा गया। दूसरा है, रैयतवारी व्यवस्था के तहत सरकार ने रैयतों में लगान निश्चित किया, इसी कारण से इसे रैयतवारी व्यवस्था कहा गया। तीसरा है, महालवारी व्यवस्था के तहत प्रत्येक खेत के आधार पर भू राजस्व निर्धारित नहीं किया गया, बल्कि प्रत्येक महाल जागीर का एक भाग के अनुसार निश्चित किया गया, इसीलिए यह व्यवस्था महालवारी व्यवस्था कहलाई। इन कथनों में से कौन कथन सही है? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, एक, दो और तीन। सुमिलित कीजिए। सूची वन भू राजस्व व्यवस्था, सूची दो संबंधित व्यक्ति। अस्थायी बंदोबस्त Cornwallis chart Charles Grant John Shore. We रैयतवारी व्यवस्था Captain Read Thomas Munro Elphinstone. C Mahalwari व्यवस्था होल्ट मैकेंजी मार्टिन वर्ड। मलवा महालवारी व्यवस्था जिन क्षेत्रों में लागू की गई थी उनमें शामिल है। पहला है गंगा घाटी, दूसरा है दोआब के उत्तर पश्चिम प्रांत पश्चिमी उत्तर प्रदेश, तीसरा है मध्य भारत के कुछ भाग, चौथा है मराठों के अधिकृत प्रदेश, पांचवा है बंगाल। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, एक, दो, तीन, चार, पाँच सभी। सूची वन को सूची दो से सुमिलित कीजिए। सूची वन में है काश्तकारी अधिनियम, सूची दो में है वर्ष। ए बंगाल काश्तकारी अधिनियम। अठारह सौ पचासी। वी अवध लगान अधिनियम एवं मद्रास काश्तकारी विधेयक अठारह सौ छत्तीस। सी दक्कन काश्तकारी अधिनियम अठारह सौ उनासी। डी मध्य प्रांत काश्तकारी विधेयक अठारह सौ तिरासी।
आधुनिक शिक्षा के संदर्भ में शिक्षा का माध्यम को लेकर उठे प्राच्य आंग्ल विवाद का अंत मैकाले के प्रपत्र 1835 से हुई। इसके अनुसार किस भाषा को भारत में शिक्षा का माध्यम स्वीकार किया गया? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, अंग्रेजी। भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा महाधिकार पत्र कहा जाता है। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, वुड के घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन को। किसने 1911 में प्राथमिक शिक्षा को निःशुल्क एवं अनिवार्य बनाने वाले विधेयक इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में प्रस्तुत किया, जिसे प्राथमिक शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा गया? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, गोपाल कृष्ण गोखले। शिक्षा से संबंधित आयोग समिति की पहचान करें। पहला है हंटोग समिति, दूसरा है लिंडसे आयोग उन्नीस सौ उनतीस, तीसरा है सप्रू समिति उन्नीस सौ चौंतीस, चौथा है सर्जेंट योजना उन्नीस सौ चौवालीस। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, एक, दो, तीन, चार सभी। किस सिद्धांत का यह अर्थ था कि शिक्षा समाज के उच्च वर्गों को दी जाए और इस वर्ग से छन छन कर शिक्षा का प्रभाव जनसाधारण तक पहुंचे? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, अधोमुखी निस्यंदन सिद्धांत। भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, चार्ल्स ग्रांट को। हिंदू कॉलेज कलकत्ता 1817 ईस्वी, जो कि पाश्चात्य पद्धति पर उच्च शिक्षा देने का प्रथम कॉलेज था जिसका धार्मिक शिक्षा से कोई संबंध नहीं था, किसने स्थापना किया? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, डेविड हेयर। भारतीय दस्तकारी उद्योग के पतन के कारण थे। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। अंग्रेजों द्वारा भारतीय बुनकरों को तैयार माल को कम से कम मूल्य पर बेच पर लेना। बी, अंग्रेजों द्वारा कच्चे माल पर नियंत्रण। सी, इंग्लैंड में आयात की जाने वाली भारतीय वस्तु पर भारी आयात कर। भारत में अनौद्योगिकरण या प्राक औद्योगिकरण की अवधि थी। सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, 1800 से 1850। भारत में आधुनिक उद्योगों की स्थापना कब प्रारंभ हुई? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, 1850 ईस्वी में। भारतीय बुनकरों की दयनीय हालत पर किस गवर्नर जनरल ने टिप्पणी की? इनका दुख दर्द समूचे इतिहास में अतुलनीय है, कपड़ा बुनकरों की हड्डियों में भारत की धरती सफेद हो गई है। सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, विलियम बेंटिक।
बैपिटिस्ट मिशनरियों की त्रिमूर्ति जोशुआ मार्शमैन, विलियम केरी एवं विलियम वाट ने श्रीरामपुर या श्रीरामपुर को अपना कार्य क्षेत्र चुना, जिस कारण उन श्रीरामपुर त्रयी के नाम से भी जाना गया। यह श्रीरामपुर स्थित है। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, बंगाल में। भारत में रेलवे के निर्माण के कारण थे। ए, ब्रिटिश उद्योग में उत्पादित वस्तुओं की तेजी से खपत एवं ब्रिटिश उद्योगों के लिए भारत के विभिन्न भागों से कच्चे माल की आपूर्ति। बी, विस्तृत भारतीय साम्राज्य को एक राजनीतिक प्रशासनिक सूत्र में आबद्ध करना। सी, आंतरिक विद्रोह एवं ब्राह्म आक्रमण के दौरान सेना का तेजी से आवागमन। डी, उपयुक्त सभी। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। किसने भारत में रेलवे की स्थापना को आधुनिक उद्योग का अग्रदूत अग्रदूत या जननी की संज्ञा दी? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, कार्ल मार्क्स। पहली आधुनिक पटसन मिल स्थापित हुई। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, रिसरा बंगाल। पहले आधुनिक लौह इस्पात उद्योग की स्थापना कहाँ हुई? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, बिहार में। बिखरे हुए स्वायत्त गांवों के कवच को इस्पात के रेलों से छेद दिया गया, जिससे उनकी जीवन रक्त का ह्रास हो गया। यह किसने कहा? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, बुकानन। भारतीय राजाओं द्वारा कर लेना सूर्य द्वारा भूमि से पानी लेने के समान था, जो कि पुनः वर्षा के रूप में भूमि पर उर्वरता देने के लिए वापस आ जाता था। पर अंग्रेजों द्वारा लिया गया कर भारत में वर्षा न कर के इंग्लैंड में ही वर्षा करता था। यह कथन किसका है? सही उत्तर होगा option A, R C Dutt. हमारी पद्धति बहुत कुछ स्पंज की तरह काम करती है। यह गंगा के तटों से भी सभी अच्छे चीज़ों को सोख लेती है और टेम्स के तटों पर उन्हें निचोड़ कर गिरा देती है। यह युक्ति किसकी है? सही उत्तर होगा option D, John Sullivan. Congress के किस अधिवेशन में पहली बार कांग्रेस द्वारा मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों से संबंधित प्रस्ताव पारित किए गए? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, कराची अधिवेशन 1931। कांग्रेस के कराची अधिवेशन मार्च 1931 के अध्यक्ष कौन थे? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, सरदार वल्लभ भाई पटेल। सुमिलित कीजिए। सूची वन में अकाल से संबंधित आयोग, सूची दो में गवर्नर जनरल। ए, स्ट्रेची आयोग 1880, लॉर्ड लीटन। बी, लियाल आयोग अठारह सौ संतानवे, लॉर्ड एलिगन। बी, मैकडोनल्ड आयोग 1900, लॉर्ड कर्जन। डी, वुडहेड आयोग 1943 से 44, लॉर्ड वेवेल।
बीसवीं सदी के पूर्वार्ध में देश का भीषणतम अकाल 1942 से 43 में कहाँ पड़ा? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, बंगाल। ब्रिटिश काल में निम्नलिखित में से कौन कौन से उद्योग धंधे विकसित हुए? पहला है जूट, दूसरा है कोयला, तीसरा है लौह इस्पात, चौथा है मशीनों के पुर्जे, पांचवा है सूती कपड़ा। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, एक दो तीन पाँच, जूट, कोयला, लौह और इस्पात एवं सूती कपड़ा। उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी के अंत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अनुरोध पर जो राष्ट्रीय योजना समिति बनाई गई उसके अध्यक्ष थे। सही उत्तर होगा ऑप्शन वी, जवाहरलाल नेहरू। अकालों को रोकने तथा अकाल पीड़ितों की सहायता हेतु भारत सरकार ने अकाल संहिता कब प्रचारित किया? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, अठारह सौ तिरासी। भारत में विकेंद्रीकरण का शुभारंभ किसके समय में हुआ? सही उत्तर होगा option D, Lord Mayo. Rail विभाग के लिए पृथक रूप से रेलवे बजट कब कब आरंभ हुआ? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, उन्नीस सौ पचासी में। ब्रिटिश नागरिकों को सर्वप्रथम किस वर्ष भारत में भूमि खरीदने एवं बसने की अनुमति मिली? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, अठारह सौ तैंतीस में। The economic history of India के लेखक कौन है? सही उत्तर होगा ऑप्शन वी, रमेश चंद्र दत्त। भारत में इस्पात का उत्पादन सर्वप्रथम कब प्रारंभ हुआ? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, 1913 में। अंग्रेजी घुसपैठियों ने भारत के करघे को तोड़ डाला और चरखे को नष्ट कर दिया, यह कथन किसका है? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, Karl Marx. Dadabhai Naoroji ने अंग्रेजों द्वारा किए गए किस कार्य को अनिष्टों का अनिष्ट की संज्ञा दी? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, धन के निकास। यह कथन भारत और इंग्लैंड के आर्थिक हित प्रत्येक क्षेत्र में टकराते हैं किसका है? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, जवाहरलाल नेहरू। निम्नलिखित में से कौन poverty and un British rule in India का लेखक है? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, दादाभाई नौरोजी। भारतीय अर्थविदों में शामिल है। पहला है दादाभाई नौरोजी, दूसरा है आर सी दत्त, तीसरा एम जी रानाडे, चौथा है डी एन गाडगिल, पांचवा है गोपाल कृष्ण गोखले, छठा है के टी शाह। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, इनमें सभी। सर थॉमस हॉलैंड के सभापतित्व में भारतीय औद्योगिक आयोग का गठन कब हुआ? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी 1916 ईस्वी में। पहला औद्योगिक सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी 1907 में। 1925 में सरकार द्वारा गठित भारतीय आर्थिक जांच समिति के अध्यक्ष कौन थे? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी एम विश्वेश्वरैया। निम्नलिखित में से किसने भारत के अंग्रेजी उपनिवेश नियंत्रण के आलोचना में अनब्रिटिश पदावली का उपयोग किया था? सही उत्तर होगा ऑप्शन सी दादाभाई नौरोजी। भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल के समय बिछाई गई थी? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए लॉर्ड डलहौजी। आर्थिक तौर पर 19वीं शताब्दी में भारत पर अंग्रेजी शासन का एक परिणाम था। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी भारतीय कृषि का वाणिज्यीकरण। दादा भाई नौरोजी द्वारा उनके कृति Poverty and Un British Rule in India में प्रस्तुत किए गए अपवहन सिद्धांत शब्द को निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक समुचित रूप से परिभाषित करता है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए कि भारत की राष्ट्रीय संपत्ति या कुल वार्षिक उत्पाद का एक हिस्सा ब्रिटेन को निर्यात किया जा रहा था, जिसके लिए भारत को कोई महत्वपूर्ण प्रतिफल नहीं मिलता था। भारत में उपनिवेशी शासनकाल में होम चार्जेज भारत से संबंधित दोहन का महत्वपूर्ण अंग था। निम्नलिखित में से कौन सी निधि होम चार्जेज की संगठन थी? सही उत्तर होगा ऑप्शन डी एक दो तीन सभी। किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल सेवा प्रारंभ की? सही उत्तर होगा option D Great Indian Peninsular Railway. Ryotwari बंदोबस्त के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है किसानों द्वारा लगान सीधे सरकार को दिया जाता था। दूसरा है सरकार रैयत को पट्टे देती थी। तीसरा है कर लगाने के पूर्व भूमि का सर्वेक्षण और मूल्य निर्धारण किया जाता था। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी एक दो और तीन सभी। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। दादा भाई नौरोजी की भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को सर्वाधिक प्रभावी देन थी। पहला है उन्होंने इस बात को अभिव्यक्त किया कि ब्रिटेन भारत का आर्थिक शोषण कर रहा है। दूसरा, उन्होंने प्राचीन भारतीय ग्रंथों की व्याख्या की और भारतीयों में आत्मविश्वास जगाया। तीसरा है उन्होंने सभी सामाजिक बुराइयों के निराकरण की आवश्यकता पर सर्वोपरि जोर दिया। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए केवल प्रथम। उन्होंने इस बात को अभिव्यक्त किया कि ब्रिटेन भारत का आर्थिक शोषण कर रहा है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने चाय को व्यापारिक एकाधिकार को खो दिया। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी 1833 के चार्ट एक्ट द्वारा।